हे गाईज मेरा नाम देवविंद और आप सभी लोगों का मेरे इस योटूब चैनल टेक देव में स्वागत है तो दोस्तो ये है एमेस पेंट का टूटोरियल लंबर 16 अगर आप अभी तक टूटोरियल लंबर 15 नहीं देखें तो आप उपर दिये गए आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग एमेस पेंट के अंदर ग्रेडियन कलर बनाना सीखेंगे ओके तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना एमेस पेंट सोफियर ओपन कर लिया इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके वरकिंग एरिया के राइट साइड में Right side में scroll करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा point मिलेगा तो आपको अपना cursor इस point के उपर लेकर जाना है जब इसको आप यहाँ पे लेकर जाएंगे तो आपका जो cursor है यह arrow में convert हो जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हैं तो जब ये arrow में convert हो जाए तो आपको अपने mouse का left button दबाना है और इसको दबाने के बाद आपको इसको top side में drag and drop करना है ओके तो आप यहाँ पे देख सकते मैंने इसको यहाँ पे top में drag and drop कर लिया इसके बाद आपको इसको थोड़ा सा छोटा कर दिना है ओके तो आप यहाँ पे देख सकते मैंने इसको यहाँ पे fit कर दिया और fit करने के बाद आपको जाना है आपके अपने safe में और safe में जाने के बाद आपको यहाँ पे select करना line और line को select करने के बाद right side में आपको में लेगा इसका size तो आप यहाँ पे click करके one pixel का size select कर लिजिए इसको select करने के बाद आपको अपने working area में line बनाना है ओके तो मैं यहाँ पे line बना देता हूँ ओके तो जब आप अपना line मराएंगे तो आपका working area पूरा block होना चाहिए ओके तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो lining मैंने यहाँ पे create किया है उपर यहाँ पे थोड़ा सा कम हो गया है आप यहाँ पे देख सकते हैं ओके तो आपको इसको drag and drop करके यह पूरा cover कर लेना है ओके तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे top में और right side में पूरा block कर दिया आप यहाँ पे देख सकते हैं ओके तो आपको इसी तरह यहाँ पे कुछ lining create कर देना है ओके तो मैं यहाँ पर अपना line बना लेता हूँ ओके तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपना lining create कर लिया और line को create करने के बाद आपको यहाँ पर select करना है आपका अपना fill with color tool और इसको select करने के बाद आपको यहाँ पर लेना है अपना color तो मैंने यहाँ पर ले लिया Indigo Color और इसको लेने के बाद मैंने इसमें Color Fill Up कर दिया Okay, तो मैंने यहाँ पर Click करके इसमें अलग-अलग Color Fill Up कर दिया Okay, Color को Fill Up करने के बाद आपको यहाँ पर एक Option मिलेगा Resize का, जिसका Shortcut की आपको मिलेगा Ctrl Plus W Button तो आप एक बार यहां पे क्लिक कर दीजिए इसके उपर क्लिक करने के बाद आपका resize and isqueue का एक छोटा सा dialogue box open हो जाएगा इसके बाद आपको नीचे यहां पे एक option मिलेगा resize का और इसके अंदर आपको यहां पे buy करके आपको दो option मिलेगा first मिलेगा आपको percentage का और second मिलेगा आपको pixel का ओके तो आप चाहिए तो यहां पे pixel के उपर भी क्लिक कर सकते हैं तो आप चाहिए तो यहां पे percentage के उपर भी क्लिक कर सकते हैं ओके इसके बाद नीचे यहां पे type है horizontal और यहां पे type है vertical और नीचे यहाँ पर type है maintain aspect ratio तो आप यहाँ पर देख सकते इसमें यहाँ पर check लगा है तो आप इस check को remove कर दीजे और इसको remove करने के बाद आपको यहाँ पर horizontal वाले box में one type करना है और one type करने के बाद आपको नीचे से okay बटन के उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा color था वो पूरा यहाँ पर resize हो गया आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद आपको फिर से क्लिक करना है resize option के उपर इसके उपर क्लिक करने के बाद आपको यहां पे अपना maintain remove करना है और इसको हटाने के बाद आपको यहां पे horizontal में one type करना है और one को type करने के बाद आपको यहां पे okay बटन के उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद आपका gradient color mix हो जाएगा इसके बाद आपको फिर से resize option के उपर click करना है और इस को रिमोब करने के बाद आपको यहां पर टाइप करना है 500 ओके तो मैंने यहां पर टाइप किया 500 इसके बाद आपको यहां पर 500 टाइप करदना है ओके इसके बाद आपको यहाँ पे OK बटन के उपर क्लिक करदना है इसके उपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा gradient color है यह यहाँ पे resize हो रहा है आप यहाँ पे देख सकते हैं ओके तो मैंने फिर से resize के उपर क्लिक किया और इसके उपर क्लिक करने के बाद आपको अपना maintain करना है remove और इसको remove करने के बाद आपको यहाँ पर type करना है 500 इसके बाद आपको ok बटन के उपर क्लिक करना है ओके इसके बाद फिर से आपको resize के उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक आपसन का यूज आप अपने हुसाब से कर सकते हैं इसके बाद मैंने फिर से Newsiamo पर क्लिक किया और इसके बाद आप यहाँ में पर देख सकते मेरा News pista का director वाक्स ओपन हो गया इसके बाद मैंने यहाँ में पर मेंटेन को मोठ किया और मैंने यहाँ पर कम कर सकते हैं ओके तो मैंने यहाँ पर किलिक करके इसको छोटा कर लिया ओके तो आप यहाँ पर जाकर आप अपने ही साथ से अपना gradient color resize कर सकते हैं ओके तो मैं एक बार फिर से आपको gradient color mix करके दिखाता हूँ हुआ, आप कर दो प्याख charisma हुआ, आपके जाए पार, झालते हुआ एटा हुआ कर पके था डीछ्स झाल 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 झाल